दोस्तों, आज के video में मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी कि जनवरी के आखिरी हफ़्ते में हमें अपने गुड़हल के पौधे पर ऐसे कौन-कौन से ज़रूरी काम कर लेने होते हैं, जिससे कि आने वाले महीने यानी कि फरवरी और मार्च में हम अपने गुड़हल के पौधे से ढेरों फूल ले सकें। तो दोस्तों, गुड़हल का पौधा एक सेमी डोरमेंसी पीरियड में जाने वाला पौधा है और ये नवंबर आखिर से डोरमेंसी पीरियड में जाता है और 20 जनवरी तक ये अपनी ग्रोथ को स्टार्ट कर देता है। लेकिन इस समय इसकी ग्रोथ थोड़ी स्थिर हो गई थी क्योंकि इधर दो हफ्ते से इस पर बिल्कुल भी धूप नहीं लग रही थी और पौधे पर जो कलियाँ आई हुई थी वो उतने पर ही स्थिर हो गई थी और पत्तियाँ पीली होकर कोहरे की वजह से नीचे गिरने लगी थी। लेकिन अब धूप निकलने लगी है और पौधे ने अपनी ग्रोथ को स्टार्ट कर दिया है। तो दोस्तों, ये अच्छी तरीके से ग्रोथ को स्टार्ट करे और आने वाले महीनों में इससे हमें अच्छी मात्रा में फूल मिल सकें। तो अभी जनवरी में इसके ऊपर हमें कुछ ज़रूरी काम करने हैं। तो आइए video में देखते हैं कि ये कौन से ऐसे ज़रूरी काम हैं जिनको कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में करना सभी को काफ़ी ज़रूरी है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने channel पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, video की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि सभी लोगों को पता है कि गुड़हल का पौधा एक पूरी तरीके से धूप वाला पौधा और गर्म वातावरण का पौधा है और अब धूप निकलने लगी है। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा वैसे वैसे पौधे पर एक नई ग्रोथ आने लगेगी और जो कलियाँ रुकी हुई थी वो कलियाँ फिर से बढ़कर फूलों में बदलने लगेंगी। तो सबसे पहले अपने पौधे को आप अब ऐसी जगह पे रखें जहाँ पर इसको पूरे देर की धूप यानी कि पाँच से छः घंटे की बराबर की धूप लगने लगे। दूसरा काम करना है कि जनवरी के आखिरी हफ्ते से पौधे को बहुत कम पानी कर देना है, क्योंकि दोस्तों अब धूप निकलने लगी है और अभी तक नमी की वजह से पौधे की मिट्टी में काफ़ी गीलापन था, जिसकी वजह से जड़ें फैल नहीं पा रही थी और पौधा ग्रोथ नहीं कर पा रहा था, जिस वजह से पत्तियां पीली होकर नीचे गिरने लगी थी। तो पानी कम कर देंगे तो मिट्टी सूखने लगेगी और पौधा अपनी ग्रोथ को स्टार्ट कर सकेगा। तीसरा काम आप करें कि जब मिट्टी अच्छी तरीके से गमले की सूख जाए तो आप धीरे-धीरे कर कर जड़ों को बचाकर गमले की मिट्टी की गुड़ाई कर दें, जिससे कि दोस्तों नमी की वजह से अगर किसी तरीके की फंगस लगी हो तो वो हट जाए और मिट्टी मुलायम पड़े तो कीड़े मकोड़े हों तो वो भी पौधों के आसपास से जड़ों से हट जाएं, क्योंकि अक्सर सर्दियों में मिट्टी की निचली लेयर काफ़ी गर्म रहती है, जिसकी वजह से बगीचे में जो कीड़े होते हैं वो गमलों की निचली सतह पर जाकर बैठ जाते हैं। अगला काम आपको करना है पौधे की रूट प्रूनिंग करना। तो दोस्तों अभी पौधे को रिपोर्ट नहीं करना है, फरवरी के महीने में इन पौधों को रिपोर्ट किया जाता है, क्योंकि तब तब ये पौधे ग्रोथ को अपनी पूरी तरीके से स्टार्ट कर देते हैं और इनकी जो जड़ें होती हैं वो एक्टिव हो जाती हैं, क्योंकि जड़ें जब तक एक्टिव नहीं होती हैं तब तक किसी पौधे को छेड़ा नहीं जाता है।
अगर उससे पहले कर दिया जाता है तो पौधे का ख़राब होने का ज़्यादा खतरा बढ़ जाता है। तो रूट प्रूनिंग का मतलब है कि अगर आपका पौधा नया है तो उसमें रूट का जाल अभी काफ़ी नहीं बना हुआ होगा, लेकिन अगर आपका पौधा पुराना हो गया है तो उसमें आपके पौधे में काफ़ी रूट्स की जाल बन गई होंगी। तो उन जालों को धीरे धीरे से रूट्स को हटाना है जिससे कि वहाँ से नई रूट्स निकलें और पौधा अपनी ग्रोथ को स्टार्ट कर सके। तो अगर आपके पौधे में चेक कर लें, अगर कुछ ऐसा है तो ही आप अपने पौधे की रूट प्रूनिंग करें, अन्यथा पौधे को बिल्कुल भी ना छेड़ें। अगला काम करना है पौधे पर से आपको हर तरीके के कीड़ों को और फंगस को हटाना, क्योंकि दोस्तों गुड़हल का पौधा एक ऐसा पौधा है जिस पर बहुत जल्दी हर तरीके के कीड़े अटैक करते हैं। तो इन कीड़ों को हटाने के लिए सबसे पहले आप पौधे को धूप में रख दें, तो कीड़े जो इधर उधर पौधे पर लगे होंगे वो धूप की गर्मी पाकर हटेंगे और वहाँ से फिर आप उसके ऊपर नीम ऑयल का अच्छी तरीके से स्प्रे पौधे पर कर दें, या फिर आपके पास जो भी अच्छा कीटनाशक हो उसका आप पौधे पर चारों तरफ से घुमा घुमा कर जल्दी जल्दी एक से दो दिन के अंतर पर करते रहें, जिससे कि जो भी कीड़े लगे हैं वो पौधे पर से तुरंत के तुरंत हटते रहें। दोस्तों सर्दियों में अक्सर पौधों की मिट्टी में नमी की वजह से कई तरीके की फंगस लग जाती है या ऊपर से जो पत्तियां गिरती हैं तो वो पत्तियां फंगस की वजह बनती हैं। इसलिए आपको गमले की मिट्टी में भी किसी अच्छी फंगीसाइड का इस्तेमाल करना होगा। तो जो भी आपके पास अच्छी फंगीसाइड हो उसको अगर 10 इंच का आपका गमला है तो उसमें एक चम्मच लेकर मिट्टी में अच्छी तरीके से मिला दें और जब आपके गमले की मिट्टी सूखी हुई हो तभी आप इस फंगीसाइड को मिलाकर अच्छे से पानी डाल दें, जिससे कि इसका असर मिट्टी में नीचे तक पहुंच जाए और जो भी कीड़े मकोड़े या फंगस लगे हों तो वो वहां से हट जाएं। अगर आपके पास मार्केट की कोई अच्छी फंगीसाइड नहीं है तो आप नेचुरल फंगीसाइड के रूप में राख, हल्दी पाउडर या फिर दालचीनी के पाउडर को तीनों में से किसी एक चीज़ को मिट्टी में अच्छी तरीके से एक चम्मच लेकर मिला दें। लास्ट में पांचवा काम आपको करना है पौधे को fertilizer देना। तो दोस्तों अभी पौधे को कोई हैवी fertilizer नहीं देनी है, क्योंकि पौधे को फरवरी में जो भी fertilizer देनी है वो 10 फरवरी के बाद देनी है। तब तक पौधा पूरी तरीके से अपनी ग्रोथ को स्टार्ट कर देगा। और अगर पौधे को रिपोर्ट करना है तो रिपोर्ट करने के बाद में सॉइल मिक्सचर में अच्छी तरीके से fertilizer को मिलाना होगा। तो ये थे अभी जनवरी के लास्ट हफ्ते में कुछ करने वाले ऐसे ज़रूरी काम जिनको कि अगर अभी गुड़हल के पौधे पर कर दिया जाता है तो गुड़हल का पौधा पूरी तरीके से एक्टिव हो जाएगा और जैसे ही फरवरी का महीना लगेगा और पौधे को अच्छी तरीके से fertilizer दी जाएगी तो दोस्तों पौधे पर फ्लावरिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी। उम्मीद है कि आज का video आप लोगों को पसंद आया होगा। दोस्तों पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करिएगा। मिलती हूँ किसी अगले video में किसी नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए दोस्तों हैप्पी गार्डनिंग।